हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। एक बार फिर आप सभी का आपकी अपनी khushbooindori चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको दिखाया था कि मैं खजराना के गणेश मंदिर आई हुई हूँ अपनी एनिवर्सरी सेलिब्रेट करने, भगवान का आशीर्वाद लेने। तो अब हम लोग वहाँ से निकल गए हैं, हम लोग पहुँच रहे हैं शीतल रेस्टोरेंट। मैंने अपनी सहेलियों को, अपने भाइयों को वहाँ इनवाइट किया है। तो मेहमानों के पहुँचने से पहले हम लोग जो हैं रेस्टोरेंट पहुँच चुके हैं। ये आप देख रहे होंगे रेस्टोरेंट के बाहर ही खड़े हैं, शीतल रेस्टोरेंट। मेरे भाई भी आ चुके हैं, उनका स्वागत करने के लिए हम लोग जस्ट बाहर ही खड़े थे। अब इसके बाद हमारे अगले मेहमान, मेरी फ्रेंड जो है वो रोशनी मैडम और शुभ भी आ चुके हैं। बस अब थोड़ी देर में विनीता भी आ जाएंगी, तो हम सब लोग एनिवर्सरी की पार्टी एंजॉय करेंगे, स्टार्ट करेंगे। तो मैं सबका स्वागत कर रही हूँ। फ़ोन के द्वारा तो शुभकामना संदेश मिल ही गए थे, अब लाइव संदेश मिल रहे हैं, सामने से मिल रहे हैं। तो ऐसे समय में इन जो हमारे ओकेज़न होते हैं, बर्थडे होता है, एनिवर्सरी होती है, जब जब अपन को बधाई संदेश मिलते हैं, शुभकामनाएं मिलती हैं तो बहुत अच्छा लगता है। आड़े वक्त में हमारी ये सारी चीज़ें जो है, विशेष जो है, बहुत काम आती हैं। तो सभी लोग लगभग आ ही चुके हैं, अब किसी का कोई इंतज़ार नहीं है। तो अब चल रहा है फ़ोटो सेशन। मेरे फ्रेंड्स को आप देख रहे होंगे कितने खुश हैं और कैमरे को देखते ही तुरंत पोज बनाने लगते हैं। दोस्तों ये सारे लोग आ चुके हैं, अब सेलिब्रेशन स्टार्ट हो रहा है। विनीता जो है केक लेके आई थी मेरे लिए, और दोबारा से विवाह के समय जब हम एक दूसरे को वरमाला पहनाते हैं तो अब ये ट्रेंड जो है फिर से चल गया है कि एक दूसरे को वरमाला पहनाने का। तो बाबा गणपति के दरबार से हम लोग ये माला लेके आए थे, पंडित जी ने दी थी। तो अब ये हम दोनों एक दूसरे को फिर से पहना रहे हैं, फिर से एक बार विवाह बंधन में बंध रहे हैं और सब लोग खूब हूटिंग कर रहे हैं, खूब मजाक उड़ा रहे हैं। इसी के साथ साथ हम लोग केक कट करेंगे और फिर से वही राइम्स गाई जाएगी, happy anniversary, happy anniversary to you. और साथ ही साथ हमारा ये एनिवर्सरी सेलिब्रेटन, सेलिब्रेशन चल रहा है दोस्तों।
एक दूसरे को वरमाला पहनाने के बाद, एक दूसरे के हो जाने के बाद केक कटिंग हुई और उसके बाद ये केक कटिंग होने के बाद सभी को केक खिलाई जा रही है। सभी एक दूसरे को ही केक खिलाए जा रहे हैं और एक केक का टुकड़ा मेरे उन सभी व्यूवर्स के लिए, उन सभी लोगों के मुँह में मिठास मेरी तरफ से और जीवन में भी शुभकामनाएँ और मिठास कि उनके भी जो एनिवर्सरी है वो सालों साल साल दर साल दर साल मनाई जाती रहे, उनका जोड़ा जो है हमेशा अमर रहे। आप लोगों ने जो भी शुभकामना संदेश मुझे भेजे हैं वो उनके लिए धन्यवाद, आभार आप सभी का। आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि इस साल आपकी एनिवर्सरी कैसे मनाई गई। इस कोरोना काल के बाद जब हम इस पेंडेमिक से उभरे हैं तो हो सकता है थोड़ा जीवन में अंतर आया होगा, लेकिन हम उन दुखों से, हम उन परेशानियों से बाहर तो आ ही चुके हैं दोस्तों। गिफ्ट वितरण हो चुका है और फाइनली जिस चीज़ के लिए हम लोग आते हैं और समय भी साढ़े नौ बज रहे हैं तो खाने का वेट कर रहे हैं, तो हम लोगों ने ऑर्डर दे दिया है। अब बस खाना आता ही होगा, ये आ चुका है। तो हम लोगों ने मंगाया है काजू पनीर, दाल, बूंदी का रायता, बटर पनीर मसाला और रोटियाँ, सलाद, पापड़, अचार, बाकी जो भी चीज़ें रहती हैं खाने के लिए वो सारी चीज़ें हम लोगों ने मंगा ली हैं और हम लोगों का भोजन चल रहा है। आप सभी निमंत्रित हैं एक छोटी सी गेट टुगेदर पार्टी में। बुलाया तो था दोस्तों, कल भी मैंने वीडियो में आपके साथ शेयर किया था और आज भी मैं बोल रही हूँ आपसे कि आप लोग आ जाइए, अपनी khushbooindori की एनिवर्सरी सेलिब्रेट करिए। शुभकामनाएं तो आप सच में बहुत सारी भर भर के भेज रहे हैं। तो इस प्रकार आज का मेरा ये एनिवर्सरी का ब्लॉग है। I hope आपको अच्छा लग रहा होगा और आप लाइक कर रहे होंगे। बहुत से ऐसे व्यूवर्स हैं जो मुझे पसंद करते हैं, मेरे बोलने के तरीके को, मेरी आवाज़ को, तो उन सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। थोड़ा बहुत वीडियो जो है ऊपर नीचे हो जाता है, थोड़ा लेट लतीफ़ी हो जाती है, लेकिन दोस्तों थोड़ी सी मजबूरी आप हमारी भी समझा करिए। मैं आपके साथ सभी वीडियो प्रॉपर शेयर करा करूँगी, लेकिन कभी-कभी हो जाता है दोस्तों।
खाना पीना हो चुका है दोस्तों, रात के साढ़े दस, पौने ग्यारह बज रहे हैं और टाइम भी ज़्यादा हो रहा है तो अब हम सब लोग वापस अपने घर की ओर जा रहे हैं, निकल ही चुके हैं रेस्टोरेंट से बाहर।
इस समय रात के ग्यारह बज रहे हैं और एनिवर्सरी सेलिब्रेशन हो चुका है। हम लोग बस अभी अभी आए हैं। अच्छे से एनिवर्सरी सेलिब्रेट हुई, आपने देखा होगा ब्लॉग मेरा। अब मैं जो है ये गिफ्ट खोल रही हूँ। एक रोशनी मैडम लाई थी और एक हमारे सागर सेवा भाई है ना वो, तो वो लाए थे। तो देखते हैं क्या लाए हैं। रोशनी मैडम बार बार मेरा गिफ्ट कैसा लगा, मेरा गिफ्ट कैसा लगा, तो मैं देख लेती हूँ, फिर उनको बताती हूँ कैसा लगा गिफ्ट। चलिए दोस्तों आप लोगों को भी दिखाती हूँ।
घर आते से ही चेंज करके सबसे पहले गिफ्ट खोले जा रहे हैं। बच्चों को बहुत एक्साइटमेंट रहती है गिफ्ट खोलने की, बच्चों को क्या बड़ों को भी रहती है कि मम्मा क्या गिफ्ट मिला है देखते हैं। तो ये रोशनी मैडम के द्वारा दिया गया गिफ्ट हम सब लोग खोल रहे हैं। लक्ष्य को ज़्यादा एक्साइटमेंट है तो ये गिफ्ट रहा, बहुत ही अच्छा और प्यारा गिफ्ट दिया है। मेरे हस्बैंड की और मेरी और लक्ष्य की फ़ोटो जो है फ्रेमिंग करवा के दी गई है। बहुत ही अच्छा लग रहा है, उनको धन्यवाद। और मेरे व्यूवर्स को ये गिफ्ट कैसा लगा प्लीज़ बताइएगा। और ये सेकंड गिफ्ट जो है ये मेरे दोनों भाई लेके आए हैं, तो इसमें खोल के देखते हैं क्या निकलता है। ये मेरे हस्बैंड खोल रहे हैं, एक गिफ्ट लक्ष्य ने खोला है। अब वो भी बहुत एक्साइटेड हो रहे हैं कि इसमें क्या निकलता है, मैं देखता हूँ। तो मैंने कहा अच्छा चलो ठीक है आप देख लीजिए। तो इसमें भी हम लोग देख लेते हैं क्या निकलता है, हमारे लिए ही अच्छा ही गिफ्ट होगा दोस्तों। ये आप देख रहे होंगे खुल गया है गिफ्ट। अब अंदर इसमें तो फाइनली गिफ्ट जो है वो खुल चुका है और उसमें निकले हैं हमारे गणपति बप्पा और आसपास टू पिकॉक्स बनी हुई हैं जो कि बॉल पे लगाने के लिए बहुत ही सुंदर सा ये शो पीस है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो thank you सभी को और आप सभी को भी thank you दोस्तों कि आप मेरे वीडियो को फुल वॉच कर रहे हैं और मुझे पसंद कर रहे हैं दोस्तों। तो आप सभी लोग मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल से जुड़े रहें दोस्तों। Thank you, bye bye. अपना तथा अपने परिवार का ध्यान रखिएगा।